अप्राजिता के बारे में ये facts आपको कोई नहीं बताएगा लेकिन मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी अप्राजिता से जुड़े हुए कुछ facts शुरुआत करते हैं अपने अप्राजिता के पौधे के बारे में First fact अप्राजिता पौधे के जो ताजा पत्ते होते हैं उसको इस्तमाल किया जाता है लैक्टिशन नामक विशेश गुण होता है इसके पत्तों के अंदर जो की इम्म्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है 2. अप्राजिता पौधे के पत्तों में पाये जाने वाला क्याटीन नामक योगिक आखों की स्वास्त को बनाये रखने में मदद करता है और आखी आखों को चुरुस्त जल्दी से कर देता है 3. इसके पत्तों के अधिक सेवन से मैमरी भी बढ़ती है और इसके लावा मेंटल और डिसॉर्डर में भी हेल्प मिलती है और अगर किसी को सब बहुत जादा तनाव रहता है तो इसके पत्तों का सेवन करना आपको आरंग दायक मिलेगा 4. अप्राजिता पौधे के आम तोर पर जंगली और अधिकतर अस्तित्व रहने वाले छेत्रों में ये पाया जाता है और आजकल इसको हम लोग बैलकनी गार्डन में भी देख सकते है 5. इसके पत्ते एंटी इंफ्लमेटरी गुणों से भरपूर होते हैं जो विभिन प्रकार के इंफेक्शन या स्वेलिंग को कम करने में भी हेल्प करते है 6. अप्राजिता पौदे के ताजी पत्तों का जो रस होता है वो ठकान को और ठकावट को दूर रखता है और शरीर को नई एनरजी प्रोवाइड कराता है 7. आयूरवेदा में माना जाता है कि अगर इसके पत्तों का ताजा रस मूंफली के तेल और शहद के साथ मिलाकर पिया जाए तो इससे पूरी सुबह से लेके शाम तक ताजगी बनी रहती है और आखों के लिए भी इसके जो पत्तिया है वो फाइदेमंद होती है 8. इसके पत्तों की पेस्ट बनाकर अगर चोट पे या अगर किसी को जूए हो गई है अगर सर में इस्तमाल किया जाए तो यकीन मानिये जो बालों का जो वॉल्यूम होता है घहना बन होता है वो भी बढ़ना शुरू हो जाता है 9. अप्राजिता पौधा विशेश प्रकार के फैल्वनॉइड स्टैनिन और फॉनिलिक अमल और अन्य प्राकरतिक योगित्याओं का तोत्र होता है इसलिए इसको आयूर्वेदा में नंबर वन की श्रेणी में रखा गया है 10. इस पौधे के पत्ते से जो गठिया भाय होती है या जोडों के दर्द होते हैं या अन्य कोई सम्मधित समस्याएं होती है उसके इलाज में भी इसका पत्तों का और इसके फूलों का इस्तमाल किया जाता है 10. अप्राजिता पौधा गर्मी के मौसम में तो बढ़ता ही है लेकिन सरदी होते होते इसके सारे पत्ते शैडो जाते हैं और ये सूप जाता है लेकिन ये खुद से सीड्स को निकालता है बीच को उत्पन करता है जिससे आप दुबारा से इस पौधे को ग्रोव कर सकते है 10. अप्राजिता के जो फूल होते हैं उनमें ऐसी कोई महक नहीं होती है लेकिन फिर भी ये पौधा वास्तु के अकॉर्डिंग माना जाता है कि शिवजी और परवती जी को चढ़ाने पर सारी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देता है ये पौधा आम तोर पर तो त्वचा की भी देखबाल करने के लिए उप्योगी माना जाता है और ऐसा भी माना जाता है कि अगर तेल के अंदर इसके फूलों को सुखा के उसको अच्छे से फ्राय करके और इसका एक उप्टन बनाया जाए तो तेल से मसाज या त्वचा के उप्योग किया जाए तो उससे मुहां से और जो पिंपल्स होते हैं जो एक्नेज होते हैं वो खतम हो जाते हैं अप्राजिता पौदों के पत्तों का जो रस होता है वो प्राकर्तिक एंटियोक्सिटेंट होता है जो कि शरीर के रोगों से लड़ने में आपको ताकत देता है और हमारी बॉड़ी के इम्यून सिस्टम को भी बढ़ाने का काम करता है गर्मियों की मौसम में अप्राजिता पौदों की पत्तियों को चबाना या इसका काड़ा बनाकर पीना बॉड़ी के अंदर शरीर के अंदर गर्मी को समाप्त करता है और थंड़ापन स्थापित कर देता है अप्राजिता की पौदों का इस्तमाल जैसे की लंग कैंसर अस्तमा में भी इस्तमाल किया जाता है तो इतने सारे घुणों से भरपूर ये अप्राजिता के पौदे को आपको अपने घर के अंदर ज़रूर लगाना चाहिए ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी जरूर बताएगा और गार्डन गपशप को सब्सक्राइब कीजेगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ऐसी ही इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मेशन के लिए